So hello everyone, यह है SITI के quarter 2 के result आगे हम यहाँ पर देखेंगे इस share के result यहाँ पर कैसे रहे है शुरुआत करेंगे यहाँ पर इस share के total income से तो yearly basis में यहाँ पर जो income है वो 1337 million थी जो quarterly basis में 1174 million यहाँ पर हो गई है quarterly basis में यहाँ पर जो share की income है वो यहाँ पर decrease हुई है अब पात करते हैं share के total expense की total expense जो है yearly basis में 1,978 lakh थे जो quarterly basis में 1,959 lakh यहाँ पर हो गए है income के साथ साथ यहाँ पर expense में decrease हुए है total comprehensive income 640 lakh था ब्रेकट में था यानि loss में था जो है 837 lakh यहाँ पर हो गया है ब्रेकट में है यानि की loss में हो गया है आगे हम इस share के earning per share को भी देख लेते हैं तो यहाँ पर earning per share 74 पैसे था ब्रेकट में था यानि loss में था अब जो है 96 पैसे हो गया है ब्रेकट में है यानि की loss में है overall analyze करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर जो share की result है वो अच्छे देखने को नहीं मिले है प्राइस लेवल की बात करते हैं तो शेयर के प्राइस लेवल भी यहाँ पर अच्छा नहीं है तो आप शेयर को यहाँ पर सेल कर सकते हैं long term के perspective से भी hold करने के लिए जो यह शेयर है वो यहाँ पर अच्छा नहीं है